देखिए, अयोध्या का उत्सव लोगों ने देखा तो नंदी बाबा ने भी कहा भाई हम काहे इंतजार करें। उन्होंने भी इंतजार किए बगैर रात्रि में बैरिकेड तोड़वा डाले। और हमारे कृष्ण कन्हैया कहां मानने वाले हैं। और हमें प्रसन्नता इस बात की थी, हम अंतःकरण से प्रसन्नता इस बात की थी कि प्रभु तो विराजमान हुए हैं, उनके भव्य और दिव्य प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम संपन्न हुआ है, भारत के गौरव की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम संपन्न हुआ है। लेकिन प्रसन्नता इस बात की भी थी कि हमने वचन निभाया और मंदिर वहीं बनाया।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल विधानसभा में विपक्ष पर चुन चुन कर निशाना साधा। साथ ही राम मंदिर, काशी विश्वनाथ और मथुरा जन्मभूमि को लेकर कई बड़ी बातें कही। नमस्कार, स्क्रीन पर मैं हूं आपके साथ सोनम शर्मा और आप देख रहे हैं Aayudh मीडिया। आज इस वीडियो में हम आपको सबसे पहले योगी आदित्यनाथ द्वारा कल विधानसभा में दिए गए भाषण की मुख्य बातें बताएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा, गत बाईस जनवरी को पूरे हिंदुस्तान और दुनिया के अंदर जहां कहीं भी हम देख रहे थे, हर ओर एक ही आवाज आ रही थी। ये अद्भुत क्षण था, भारत के गौरव की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम संपन्न हुआ। लेकिन प्रसन्नता इस बात की भी थी कि हमने वचन निभाया और मंदिर वहीं बनाया। दुनिया के अंदर ये पहली घटना थी जहां प्रभु को अपने स्वयं के अस्तित्व के लिए स्वयं प्रमाण जुटाने पड़े थे। लेकिन राम की मर्यादा हमें धैर्य की प्रेरणा देती है। हमें प्रसन्नता इस बात की भी है कि हमने वचन निभाया और मंदिर वहीं बनाया। केवल बोलते नहीं हैं, हम करते भी हैं। जो कहा करके दिखाया, संकल्प की सिद्धि की। अयोध्या, काशी और मथुरा की ओर इशारा करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हमने तो केवल तीन जगह मांगी है, अन्य जगहों के बारे में कोई मुद्दा नहीं था। अयोध्या का उत्सव लोगों ने देखा तो नंदी बाबा ने कहा कि भाई हम काहे इंतजार करें, इंतजार किए बगैर रात में बैरिकेड तोड़वा डाले। अब हमारे कृष्ण कन्हैया कहां मानने वाले हैं।
देखिए, अयोध्या का उत्सव लोगों ने देखा तो नंदी बाबा ने भी कहा भाई हम काहे इंतजार करें। उन्होंने भी इंतजार किए बगैर रात्रि में बैरिकेड तोड़वा डाले। और हमारे कृष्ण कन्हैया कहां मानने वाले हैं।
बता दें कि योगी आदित्यनाथ के इस भाषण के बाद जहां एक ओर लोग उनकी तारीफ कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर gyanvapi, मथुरा और राम मंदिर को लेकर मुस्लिम समुदाय में जमकर आक्रोश भरा हुआ है। इसी कड़ी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के एमेरिटस प्रोफेसर इरफान हबीब ने कहा कि औरंगजेब ने भले ही काशी मथुरा में मंदिर की जगह मस्जिद बनवा दी थी, पर यह बात भी सच है कि पिछले तीन सौ सालों से वहां पर मस्जिद है। अब ऐसे में मस्जिदों को तोड़कर वापस से मंदिर बनाया जाएगा, अगर ऐसा होता है तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होगा। अगर संविधान रहते हुए ऐसा होगा तो औरंगजेब और सरकार में क्या फर्क रह जाएगा। आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है, हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Aayudh इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी मौजूद है। अगर अभी तक आपने वहां उसे फॉलो ना किया हो तो तुरंत कर दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।